नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 6 (Vasant) का पाठ यह सत्रह नंबर सत्रह नंबर पाठ है saans saans mein baans, इसका मैं एमसीक्यू पढ़ाने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं Class 6 (Vasant) और Class 6 बाल राम कथा का सारा वीडियो बना चुकी हूँ। उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो इसका एमसीक्यू है। इसमें एमसीक्यू पढ़ने से पहले आप पैराग्राफ समझ लीजिए ताकि आपको पढ़ने में आसान हो जाएगा। उससे अगर आपके पास समय नहीं है और अगर आप चैप्टर पढ़े हुए हैं तो डायरेक्ट आप ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यू याद कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चैप्टर ठीक से नहीं समझ पाए हैं और फिर से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको यह एमसीक्यू आसानी से याद हो जाएगा। इसके लिए आप पैराग्राफ पढ़ के ही आप याद कीजिए तो अच्छा रहेगा। पहला पैराग्राफ है, एक जादूगर थे चंकी चंगल नवा। अपने जीवन में उन्होंने कई बड़े बड़े करतब दिखलाए। जब मरने को, को हुए तो लोगों से बोले, मुझे दफनाए जाने के छठे दिन मेरी कब्र खोद कर देखोगे तो कुछ नया सा पाओगे। कहा जाता है कि मौत के छठे दिन उनकी कब्र खोदी गई और उनमें से निकले बांस की टोकरियों के कई सारे डिजाइन। लोगों ने उन्हें देखा, पहले उनकी नकल की और फिर नए डिजाइन भी बनाए। तो देखिए ये पढ़ लिए हैं तो आपको आसान हो जाएगा। पहला प्रश्न है, जादूगर का क्या नाम था? चार ऑप्शन रहेंगे, एक सही रहेगा, आपको सही लिखना है। तो जादूगर का क्या नाम था? क चंकी चंगल नवा। दूसरा प्रश्न है, उन्होंने अपने जीवन में लोगों को क्या दिखाए? क खेल, ख टोकरियों के डिजाइन, ग करतब, घ कहानियां। तो उन्होंने अपने जीवन में लोगों को क्या दिखाए? उत्तर है ग करतब। तीसरा प्रश्न है, जादूगर ने अपने दफनाए जाने के कौन से दिन कब्र खोदने को कहा? क पांचवें, ख छठे, ग दूसरे और घ चौथे। तो जादूगर ने अपने दफनाए जाने के कौन से दिन कब्र खोदने को कहा? उत्तर है ख छठे, छठे दिन। और चौथा प्रश्न है, कब्र खोदने पर क्या निकली? क धन दौलत, ख बांस की टोकरियां, ग टोकरियों के डिजाइन, घ कई तरह के बांस। तो कब्र खोदने पर क्या निकला? उत्तर है टोकरियों के डिजाइन। पांचवा प्रश्न है, पांचवा प्रश्न है, टोकरियों के डिजाइन मिलने पर लोगों ने क्या किया? इसका उत्तर है ग पहले उनकी नकल की और फिर नए डिजाइन बनाए। अब दूसरा देखिए पैराग्राफ, बांस भारत के विभिन्न हिस्सों में बहुतायत से होता है। भारत के उत्तरी पूर्वी क्षेत्रों के सातों राज्यों में बांस बहुत उगता है, इसलिए वहाँ बांस की चीजें बनाने का चलन भी खूब है। सभी समुदायों के भरण पोषण में इसका बहुत हाथ है। यहाँ हम खास तौर पर देश के उत्तरी पूर्वी राज्य नागालैंड की बात करेंगे। नागालैंड के निवासियों में बांस की चीजें बनाने का खूब प्रचलन है।
तो देखिए, क का भारत में बांस सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है? उत्तर है, भारत में सबसे अधिक बांस उत्तर पूर्वी क्षेत्र, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में पाया जाता है। ख का भारत के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र के लोग अपना भरण पोषण कैसे करते हैं? उत्तर है, भारत में उत्तरी पूर्वी क्षेत्र के लोग अपनी आजीविका हेतु बांस पर ही निर्भर है। वे बांस से ही विभिन्न प्रकार के वस्तुएं बनाकर बेचते हैं और अपना भरण पोषण करते हैं। गौ का है, बांस प्राप्त करने का मुख्य प्रमुख राज्य कौन सा है और क्यों? उत्तर, बांस प्राप्त करने का प्रमुख राज्य नागालैंड है, क्योंकि यहाँ से सभी प्रांतों से अधिक बांस प्राप्त किया जाता है। अब तीसरा पैराग्राफ है, बांस की बुनाई का रिश्ता उस दौर से है जब इंसान भोजन इकट्ठा करता था। शायद भोजन इकट्ठा करने के लिए ही उसने ऐसी डलिया नुमा चीजें बनाई होंगी। क्या पता बया जैसी किसी चिड़िया की घोंसला से टोकरी के आकार और बुनावट की तरकीब हाथ लगी हो। तो प्रश्न है, क का मनुष्य का बांस की बुनाई से रिश्ता कब से है? उत्तर है, क का मनुष्य का बांस की बुनाई से रिश्ता तब से माना जाता है जब वह आदि मानव का जीवन बिताता था। ख का मनुष्य को सबसे पहले किसी भी डालिया नुमा आकार की वस्तु की आवश्यकता क्यों पड़ी होगी? उत्तर, मनुष्य को सबसे पहले भोजन एकत्रित करने के लिए डालिया नुमा आकार की वस्तु की आवश्यकता पड़ी होगी। ग को मनुष्य को टोकरी के आकार और बुनावट की प्रेरणा कहाँ से प्राप्त हुई? उत्तर, मनुष्य को टोकरी के आकार और बुनावट की प्रेरणा बया के घोंसलों से प्राप्त हुई होगी। चौथा पैराग्राफ है, बांस का यह झुरमुट मुझे अमीर बना देता है, इससे मैं अपना घर बना सकता हूँ। बांस के बर्तन और औजार इस्तेमाल करता हूँ। सूखे बांस को मैं ईंधन की तरह इस्तेमाल करता हूँ। बांस का कोयला जलाता हूँ। बांस का अचार खाता हूँ। बांस के पालने में मेरा बचपन गुजरा। बांस भी तो मैंने बांस की टोकरी, पत्नी भी तो मैं मैंने बांस की पत्नी भी तो मैंने बांस की टोकरी के जरिए पाई और फिर अंत में बांस पर ही लिटाकर मुझे मरघट ले जाया गया। तो क का है, ये शब्द कौन कह रहा है? उत्तर है, ये शब्द लेखक द्वारा कहे गए हैं। ख का बांस का झुरमट अमीर कैसे बना देता है? उत्तर, बांस बहुत उपयोगी चीज़ है, उससे बहुत सी चीज़ें बनाई जा सकती है। उससे मकान बनाए जा सकते हैं, औजार बनाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। उसे ईंधन की भांति भी काम में लाया जा सकता है और तो और उसका अचार भी बनाया जा सकता है। इस प्रकार बांस बड़े काम की चीज़ है, उसका झुरमुट अमीर बना सकता है। गौ का है, बांस का प्रयोग किस किस चीज़ के लिए किया जाता है? उत्तर है, बांस का प्रयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जा सकता है। वह घर बनाने, बर्तन बनाने और औजार बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। सूखा बांस जलाने के काम आता है। इसके अतिरिक्त इससे अचार, टोकरियां व अन्य सामान भी बनाया जाता है। मनुष्य के जीवन के अंत में श्मशान भूमि भी उसे बांस पर लिटाकर ही ले जाया जाता है। पांचवा पैराग्राफ आ गया। असम में ऐसे ही एक जाल जकाई से मछली पकड़ते हैं। छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए इसे पानी की सतह पर रखा जाता है या फिर धीरे धीरे चलते हुए खींचा जाता है। बांस की खपच्चियों को इस तरह बांधा जाता है कि वे एक शंकु का आकार ले लें। इस शंकु का ऊपरी सिरा अंडाकार होता है, निचले नुकीले सिरे पर खपच्चियां एक दूसरे से गुथी हुई होती है। पहला प्रश्न है, इस पद्यांश में कौन से प्रदेश की बात कही गई है? उत्तर है क, आसाम की। दूसरा है, जकाई शब्द से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर है क, मछली पकड़ने का जाल। तीसरा प्रश्न है, जकाई का उपयोग कैसे किया जाता है? पानी के तल पर रखकर उसे धीरे धीरे खींचा जाता है, तो क उत्तर सही होगा। चौथा है, खपच्चियों को किस तरह बांधा जाता है? इसका उत्तर है ग, शंकु के आकार में। पांचवा प्रश्न है, जकाई कैसे बनाया जाता है? तो क का है, बांस की खपच्चियों को शंकु के आकार में बांधकर, ख शंकु का ऊपरी हिस्सा अंडाकार बनाकर अंडाकार बनाकर, ग नुकीले सिरे पर खपच्चियों को एक दूसरे से गूंथकर और घ दिए गए सभी, तो उत्तर घ होगा। और छठा पैराग्राफ में है, जुलाई से अक्टूबर घनघोर बारिश के महीने, यानी लोगों के पास बहुत सारा खाली वक्त या कहो आसपास के जंगलों से बांस इकट्ठा करने का सही वक्त। आम तौर पर एक से तीन साल की उम्र वाले बांस काटते हैं। बूढ़े बांस सख्त होते हैं और टूट भी जाते हैं। बांस से शाखाएं और पत्तियां अलग कर दी जाती है। इसके बाद ऐसे बांसों को चुना जाता है जिनसे गांठें दूर दूर होती हैं, जिनमें गांठें दूर दूर होती हैं। दाव यानी चौड़े चांद जैसा फॉल वाले चाकू से इन्हें छीलकर खपच्चियां तैयार की जाती है। तो इसका है पहला प्रश्न, जंगलों से बांस इकट्ठे करने का सही वक्त कब और क्यों होता है? उत्तर है क, जुलाई से अक्टूबर मास के दौरान खूब बारिश होती है। इन दिनों में लोगों के पास खाली समय होता है, इसलिए यही समय जंगलों से बांस इकट्ठे करने के लिए सही माना जाता है। ख का किस प्रकार के बांसों को खपच्चियों बनाने के लिए चुना जाता है? उत्तर, एक से तीन साल की आयु के बांसों को खपच्चियों के लिए चुना जाता है। ये बांस लचीले होते हैं, इसलिए ये टूटते नहीं हैं। बूढ़े बांस सूख सूखे होते हैं और टूट जाते हैं। बांस से शाखाओं और पत्तियों को अलग कर दिया जाता है। इसके बाद ऐसे बांस खपच्चियों के लिए चुने जाते हैं जिनमें गठानें दूर दूर हों। गौ का खपच्चियाँ कैसे तैयार की जाती है? उत्तर है ग, खपच्चियों के तैयार करने के लिए चौड़े चांद जैसी फाल वाले चाकू की जरूरत होती है। चौड़े चांद जैसे फाल वाले चाकू से बांस को छीला जाता है और उसे उससे खपच्चियाँ तैयार की जाती है। तो बच्चों, इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों, आप मेरे चैनल devz nagri को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स जरूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।